नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आजकल मीडिया के माध्यम से ये खबरें आती रहती हैं कि जो युवा छात्र छात्रा हैं, उनकी आए दिन SUICIDE करने की घटनाएँ पढ़ने को मिलती रहती हैं। आज ही सुबह पेपर पढ़ रहा था, इंदौर में दो बच्चों ने SUICIDE किया है, सिर्फ पढ़ाई के तनाव के कारण, और अन्य कारण भी होते हैं, पर पढ़ाई का तनाव रहता है। तो आज दोस्तों मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि वो क्या कारण होते हैं कि बच्चे इस तरह के हालात में आ जाते हैं, इस तरह तनाव में आ जाते हैं कि वो इस तरह का आत्मघाती कदम उठा लेते हैं। इसके लिए अब जैसे देख रहे हैं हम कोटा के बारे में बहुत सुनते हैं, कोटा में लाखों बच्चे जो है कोचिंग के लिए जाते हैं और वहाँ से बहुत ज़्यादा खबरें आती हैं और अन्य शहरों से आती रहती खबरें इस तरीके की। उसमें खास कारण तो पढ़ाई का रहता है, कुछ कारण जो है उनके प्रेम प्रसंग भी हो जाते हैं, जवान बच्चे होते हैं, पढ़ने गए होते हैं कोचिंग में, ब्रेकअप्स होने के कारण, असफलता मिलने के कारण, इसके मानसिक तनाव में, कमज़ोर मानसिकता के कारण इस तरह कदम उठाते हैं। माँ बाप की बड़ी उम्मीदें होती हैं, बहुत पैसा लगाते हैं। कई बार ये भी होता है कि माँ बाप ने अपनी बड़ी पूंजी उस पर लगा दी होती है और बच्चा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, इस तनाव में आके SUICIDE कर लेता है। आज का जो SUICIDE उसमें ऐसा ही था, ठीक है ना। तो दोस्तों आइए हम देखते हैं कि VAASTU की इसमें क्या भूमिका है। VAASTU की बहुत बड़ी भूमिका है। यह तय बात है कि साइकोलॉजिस्ट हैं, करियर कोच हैं, काउंसलिंग वाले हैं, बताते थे, समझाते रहते हैं और बताते बच्चों पढ़ाई ऐसे करना चाहिए, इतने घंटे पढ़ना चाहिए, ऐसे पढ़ना चाहिए, बहुत सारी जानकारियाँ देते हैं, करियर के बारे में जानकारी देते हैं, उनका हौसला बढ़ाते हैं। पर दोस्तों इन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है VAASTU. VAASTU का भी बहुत बड़ा महत्व है, ठीक है ना। मैंने कई स्कूलों के VAASTU ठीक करे हैं, उनकी स्टडी टेबल इस तरह लगाई, उनकी कोचिंग की सेंटर के इस तरह सिस्टम बनाया है कि वो बच्चे जो जानकारी जो उसके हिसाब से बैठ के पढ़ रहे हैं, उनकी इस कोचिंग इंस्टीट्यूट के रिजल्ट सुधर गए, बच्चे कंफर्टेबल हो गए। मैंने काफ़ी काम किया, उसके आधार पर जानकारी दे रहा हूँ। और जहाँ तक SUICIDE की बात आती है तो SUICIDE वाले जो घर हैं, मैंने ऐसे कई घरों का अध्ययन किया है कि वो घर कौन से होते हैं, वो जगह कौन सी होती है जब बच्चे SUICIDE कर जाते हैं। तो आइए अपन एक एक करके इसको डिस्कस करते हैं। प्रेम प्रसंग तो देखिए, ये तो केमिकल लोचा, उसके बारे में तो मैं नहीं जानता हूँ, पर कारण यदि SUICIDE का तो वो घर, वो जगह हर बच्चा तो नहीं कर रहा ना, तो वो कौन से घर का, यानी वो बच्चा कौन सा है जो कैसे घर में रह रहा है उस पर डिपेंड करता है। अब आइए बच्चों की स्टडी की बात है, तो ये जो है आप समझिए कि जो बच्चे, ये दिशा पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, जो बच्चे इस तरह बैठते हैं कि उनका मुंह यानी यहाँ टेबल लगाया, यहाँ कुर्सी लगाई और दक्षिण की तरफ मुंह करके बैठे, यहाँ इधर टेबल लगाया, इधर टेबल लगाया, इधर बैठे, पश्चिम तरफ मुंह करके बैठते। ऐसे बच्चे जो पढ़ते समय अपना मुंह पश्चिम या दक्षिण दिशा की ओर रखेंगे, वो कितना ही पढ़ लें बार बार, उन्हें अपना सब्जेक्ट जल्दी समझ में नहीं आता, बार बार पढ़ने बाद भी याद नहीं रहता और वो धीरे धीरे पिछड़ते जाते हैं। जो जो पिछड़ते जाते हैं उनका पढ़ाई से रुचि हटती जाती है और वो तनाव में आ जाते हैं। मैं मैंने जो क्लासेस चेंज कर उसके इसी को, इस चीज़ को देखते हुए करवाई। अब क्या है सिस्टम कि आप ध्यान रखिए, जो बच्चे पूरब दिशा की ओर मुंह करके पढ़ते हैं, फर्स्ट चॉइस पूरब दिशा, पूरब में ना हो सके तो उत्तर दिशा, ऐसे बटन लगाएं अपना बच्चों का स्टडी टेबल कि वो पूरब दिशा की ओर मुंह करके बैठे, ये टेबल ये चेयर, कंप्यूटर रखना, कंप्यूटर यहाँ रख सकते हैं। इस तरीके से पढ़ने बैठेंगे तो निश्चित मानिए उन्हें अपना सब्जेक्ट बड़ी जल्दी समझ में आएगा। और समझ में आने के बाद जब उनकी रुचि पैदा हो, सब्जेक्ट समझ में आता है तो बच्चे की और रुचि पैदा होती है, और रुचि पैदा होने से वो सब्जेक्ट को जल्दी समझ पाते हैं, तो उनका हौसला बढ़ता जाता है, वो तनाव में नहीं आते। और यदि यहाँ ना हो सके तो फिर यहाँ कर सकते हैं कि यहाँ टेबल यहाँ कुर्सी, पर बेटर ये रहेगा, यह सेकंड चॉइस है। पर ये तो करना ही नहीं चाहिए। जो बच्चे तनाव में आते हैं पढ़ाई को लेकर, वो बच्चे कहीं ना कहीं उत्तर दक्षिण या पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके पढ़ रहे हैं। एक दूसरा, इन बच्चों को चाहिए, बहुत से बच्चे पलंग पे बैठ के पढ़ते हैं अपने, तो उनका पलंग इस तरीके से लगाना चाहिए जैसे मैंने यहाँ लगाया है, तो ये पश्चिम में सिर, पूरब में पेड़, यदि इसमें पीठ टिका के दीवार से और पढ़ने बैठ जाए तो उनका मुंह पूरब दिशा की ओर है, या फिर दक्षिण की तरफ करके उत्तर दिशा की तरफ मुँह रहे। फर्स्ट चॉइस ये ध्यान रखिए, बार बार कह रहा हूँ, ये सेकंड चॉइस में रहे। और ये तो बिल्कुल है ही, होना ही नहीं चाहिए ये। दूसरा, अब आता है कि कोचिंग वालों को भी चाहिए कि वो पढ़ाते वक्त इस तरीके से पढ़ाएं कि बच्चे जैसे वो यहाँ सर यहाँ खड़े हो जाएं, ये जगह पे सर खड़े हो जाएं और बच्चे पूरे यहाँ बैठ जाएं जिनका मुंह पूरब दिशा की ओर हो, तो वो बहुत अच्छा रहेगा, ताकि सब बच्चे अपना सब्जेक्ट जल्दी समझ सकेंगे। ये सबसे अच्छी पोजीशन है कि टीचर जो पढ़ाने वाले हैं वो यहाँ खड़े हों और बच्चे सब पूरब दिशा की तरफ मुँह करके पढ़ रहे हों, ये सबसे अच्छी पोजीशन है। और जो मैंने परिवर्तन करे बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए, अनुभव से बात कर रहा हूँ, काफ़ी सालों से कर रहा हूँ। एक तो ये बच्चे इस कोचिंग वालों को ध्यान रखना होता है। हाँ, एक बात और बताऊँ आपको, कई बार हम घरों में बच्चों को पढ़ाने के लिए टीचर बुला लेते हैं, जो टीचर घर आके पढ़ाते हैं बच्चों को। उस स्थिति में क्या करना चाहिए कि ऐसा अरेंजमेंट करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, ये कमरा है तो बच्चा यहाँ बैठा हुआ, समझ लीजिए यहाँ बैठा हुआ है, या यहीं चलो बैठा हुआ बच्चा यहाँ पढ़ रहा है, तो टीचर उसके यहाँ बैठना चाहिए यहाँ पर, ताकि वो उत्तर देख सके, टीचर उत्तर देख सके, उत्तर दिशा नॉर्थ देख सके, और बच्चा जो है ईस्ट को देखता रहे, ताकि उनको पढ़ाने में और बच्चों को समझने में दिक्कत ना आए। ये तो हो गया। दूसरे, अब आप जाते हैं हॉस्टल में, रूम में जाते हैं, तो ध्यान रखिए कि जब आप पीजी में जाते हैं, हॉस्टल में जाते हैं, तो रूम लेते हो। मैंने कईयों को रूम दिलवाया बच्चों को, ठीक है ना, मैंने कई बच्चों को रूम दिलवाए इस तरीके से, अब्रोड भी दिलवाए हैं मैंने, और ऐसे बच्चों के रूम भी बदलाए हैं जो परेशान हो गए, उनके पेरेंट्स ने उनके रूम के मुझे प्लान भेजे, तब मैंने उनके रूम चेंज करवाए और उन्हें रूम चेंज करा, जो मैंने पसंद किया उस पर गए तो उनके रिजल्ट सुधर गए और उनके तनाव खत्म हो गए। रूम होना क्या चाहिए कि यदि पूरब दिशा में उसका दरवाज़ा तो पूरब ईशान में होना चाहिए, दक्षिण में है तो दक्षिण अग्नेय में होना चाहिए, पूरब में यहाँ नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिए यहाँ नहीं होना चाहिए। दक्षिण में यहाँ होना चाहिए, इधर कहीं, पूरब में यहाँ कहीं होना चाहिए, इधर नहीं होना चाहिए। दक्षिण में यहाँ होना चाहिए, नैऋत्य कोण में नहीं होना चाहिए। पश्चिम में पश्चिम वायव्य में होना चाहिए, इस तरफ होना चाहिए, इधर नहीं होना चाहिए। और उत्तर में उत्तर ईशान में इधर इधर होना चाहिए कहीं, इधर नहीं होना चाहिए। तो ये दरवाजे होना चाहिए उस कमरे के जिस बच्चे रूम में बच्चा पढ़ रहा है। अब आता सवाल वो पीजी जहाँ बच्चे रहते हैं, हॉस्टल या ये कमरा भी मान सकते हैं उसको, और ये पूरा पीजी का बता रहा हूँ मैं आपको। पीजी में जब रूम आपका बच्चा सिलेक्ट करो, देखिए पीजी कैसा है, पीजी का VAASTU अच्छा है कि नहीं, उसकी हिस्ट्री क्या है, वो कौन से कारण होते हैं जहां पर बच्चों के में SUICIDE करने की पॉसिबिलिटी बनती है। होता क्या है कि ऐसी जगह पर दो या दो से अधिक VAASTU दोष होना जरूरी है। एक VAASTU दोष होने से SUICIDE जैसी घटना नहीं हो सकती, ये ध्यान रखिएगा। दो दोष, पहला दोष होता है नैऋत्य कोण में, ये वाला, ये गंभीर समस्याओं का कारण बनता है ये दोष। और दूसरा दोष होता है ईशान कोण में। अब आते हैं अपन देखते हैं पहले इसके कोण देखते हैं कि दक्षिण के क्या दोष होते हैं। ये देखिए नैऋत्य कोण मतलब दक्षिण और पश्चिम का कोना। यदि कोई रोड आकर पश्चिम दिशा में इधर से टकराए, जैसे हिट कर रही हो उस बिल्डिंग को हिट कर रही हो, एक यहां इसका दरवाजा यहां पर हो, एंट्री यहां पर हो, इसके विपरीत दक्षिण में हो और दक्षिण नैऋत्य को रोड हिट कर रही हो, यहां उसका दरवाजा यहां पर हो, यहां पर। ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में यदि पश्चिम में तो लड़का और दक्षिण में है तो लड़की, इसके साथ यानी कि ऐसी टेंडेंसी हो सकती है कि वो SUICIDE कर, मतलब और दोष बताऊंगा तो ये हो सकता है। दूसरा, यहाँ पर अंडरग्राउंड टैंक हो या किसी प्रकार से नीचा हो, पश्चिम में नैऋत्य में या दक्षिण नैऋत्य में इस प्रकार से नीचा हो, यानी एक दोष हिट हो जाए, दूसरा दरवाजा आ जाए, तीसरा जमीन किसी प्रकार से नीचे हो जाए, या ढलान आ जाए, या रैंप बन जाए, या टंकी आ जाए, बोरवेल आ जाए, वो आ जाए। इसके विपरीत यहाँ पर दक्षिण में आ जाए तो ये हो गया दक्षिण, और ये हिस्सा यहाँ बढ़ जाए, यानी ये हिस्सा यूं आगे बढ़ जाए या ये हिस्सा आगे बढ़ जाए, नैऋत्य कोण आगे बढ़ जाए, नैऋत्य के दोष तो ये हो गए। दूसरा दोष ईशान कोण, ये दो, दो दोष होना कंपलसरी है। ईशान कोण मतलब कि नैऋत्य ईशान कोण किसी प्रकार से कटा घटा गोल ऊंचा नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये एक रोड है, समझिए रोड तिरछी आई तो प्लाट तिरछा हो गया, ये कटा गया। या बिल्डिंग बनाते हो ऐसा करा कि ये प्लाट या बिल्डिंग ऐसा कट यूं यूं कटा गया, या ये हुआ कि यहाँ पर ऐसा कोई निर्माण कार्य हो गया तो ये ईशान कोण कट गया, या यहाँ कोई निर्माण कार्य आगे बढ़ गया तो ये उत्तर ईशान कट गया। इस तरीके से कट आ जाता है, कट आ जाए, ईशान कोण दब जाए, कट जाए, गोल हो जाए, इस तरह क्रॉस हो जाए, ऐसी स्थिति ये ईशान कोण का दोष कहलाता है। एक और यह ऊंचा हो जाए इस तरीके से कि ये नीचा हो गया और ये हिस्सा किस तरीके से या कोई प्लेटफॉर्म आ जाए, कुछ आ जाए, ये ऊंचा हो जाए।
दूसरा दोष कि कभी कभी क्या होता है कि कोई एक बिल्डिंग है और बिल्डिंग में कंपाउंड है, कंपाउंड के अंदर बिल्डिंग बनी है और इस कोने पर कोई सिक्योरिटी का कमरा या गैराज या कुछ भी साउथ ईस्ट में बन जाए, सिर्फ साउथ ईस्ट की बात कर रहा हूँ, यहाँ ऐसा कोई कमरा बन जाए जो अलग से एक छोटा सा कमरा बन जाए, तो यहाँ अकाल मृत्यु का कारण बनता है। इसी प्रकार ये यहाँ पर जो है वायव्य कोण, उत्तर, उत्तर वायव्य, ये दक्षिण वायव्य, पश्चिम वायव्य, ऐसी स्थिति में ये जो है यूं कर लीजिए इस तरीके से ऐसा निर्माण हो कि ये बिल्डिंग बने और यहाँ पर इसको ढक दिया जाए। कई बार क्या होता है, हम ये करा और यहाँ गैराज बना दिया, यहाँ कोई कमरा बना दिया, यहाँ कोई छज्जा डाल दिया, ये हो गया उत्तर ईशान का वायव्य कोण का ढकना। और यहाँ फिर पश्चिम में, यानी यहाँ से रोड आ जाए या और कारण यहाँ पर न्यू करके और यहाँ कमरा बना दिया कि चलो पीछे कैंटीन में बहुत सारे काम होते हैं कि चलो खाना बनेगा, यहाँ पर एक छत डाल दी यहाँ पर, तो पश्चिम वायव्य को इस तरीके से ढक दिया जाए या उत्तर वायव्य को इस तरीके से ढक दिया जाए। उत्तर वायव्य ढका होगा तो किसी छात्रा के साथ और पश्चिम वायव्य ढका होगा तो किसी छात्र के साथ, ऐसी घटना घट सकती है कि वो ऐसी जगह पर, ऐसी जगह रहने वाला बच्चा SUICIDE कर सकता है। तो आप बच्चों के लिए जब जाते हैं हॉस्टल का पीजी का रूम देखने, तो जाके देखिए कि उसका पूरा जो बिल्डिंग वो कैसी बिल्डिंग है, कैसा बना हुआ है, और ऐसा कोई दोष दिख जाए तो मत रखिए उस बच्चों को वहाँ पर, बिल्कुल मत रखिएगा। क्यों? ठीक है, होगा वही जिसके भाग्य में ऐसा लिखा होगा, पर तनावग्रस्त स्थिति तो बनी रहेगी सबकी। और ऐसे ही जब यदि AATMHATYA करेगा तो उसमें ऐसे दोष जरूर होंगे। ऐसी बिल्डिंगों में रहने वाले बच्चे AATMHATYA करते हैं। और ये जो है बताया मैंने, ये पढ़ाई में पिछड़ने के कारण जो तनाव आता है उसके कारण ये स्थितियां बनती हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि अच्छा, जो जितने समझाने वाले हैं, ये, ये साइकोलॉजिस्ट, करियर कोच, ये काउंसलिंग, ये सब अच्छी बात करते हैं, ये जरूरी है, है ना, मोटिवेशन देना जरूरी है। पर दोष के मामले में समझ लीजिए VAASTU को एक नंबर दीजिए और ये सब समझाने वालों को जीरो नंबर दीजिए। एक के आगे जीरो लगा तो दस हो जाएगा, एक और लग जाएगा जीरो सौ हो जाएगा। पर यदि एक ही नहीं है, यानी VAASTU ही खराब है, तो बाकी सब बातें जीरो हैं। वो जितना समझा ले कर ले, सब बच्चे समझदार होते हैं, समझाने वाले समझदार होते हैं, और बच्चे से आत्मघाती कदम उठा लेते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप लोगों को भी प्रेरणा देंगे जिनके बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं कि वो ये ध्यान रखें कि उनके बच्चे पढ़ कैसे रहे हैं, कि कहाँ बैठ के पढ़ रहे हैं, उनका मुंह किस दिशा पर है, उनका रूम कैसा है, उसका दरवाज़ा कैसा है, कहाँ लगा हुआ है, ये सब बातों का ध्यान रखें। और हॉस्टल का कम में जाके या पीजी में रूम लेते वक्त भी देखें वो पीजी का VAASTU कैसा है। आपको वीडियो पसंद आया होगा। नमस्कार।